तारबंदी के हिसाब से करते हैं। तो ये सब लोगों ने संगम मित्र मंडल ने फैसला लेके हमने ये एक योजना बनाई।
महाराज बालजती बाबू बाकी पुनः प्रताप स्थापना भी है कि ग्यारह चालीस पचास साल के लगभग होने लगी।
महाराज हटाया करता है।
अब महाराज तो पहले तो गाँव आया करता, पछे और डाल जी राम को बाबो बंदर सा वो इन जगह उठ पानी बतायो बाबा।
नमस्कार, जय हिंद, जय माँ भारती। मैं हूं RAJKUMAR SHARMA और आपका हमारे YouTube channel SMC chariya में अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। कहते हैं साथियों, कोई काम करने की यदि ठान ले तो उस काम को पूरा ज़रूर किया जा सकता है। ऐसा ही उदाहरण यहाँ पर मलसीसर गांव से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर देखने को मिला है। मलसीसर गांव से यदि हम बात करते हैं तो दक्षिण की तरफ चलते हैं तो देवाना ताल है यहाँ पर, जहाँ पर परम श्रद्धेय जो BABA BALJATI JI MAHARAJ है उनका आश्रम है, देवाना आश्रम के नाम से ये प्रसिद्ध है। और जो बात करते हैं सुजानगढ़ और सालासर को जोड़ने वाला हाईवे है, उससे लगभग ये तीन किलोमीटर की दूरी पर उत्तर साइड में आता है। मलसीसर और लोडसर और उनके अलावा यदि बात करते हैं तो कोलासर, भीमसर, इन चार जो कांकड़ है उसके बीच में यह बसा हुआ है। और यहाँ पर मलसीसर के साथियों ने, अ, SANGAM MITRA MANDALI के कार्यकर्ता, उन्होंने मलसीसर के सारे निवासी, उन्होंने मलसीसर गांव के रहने वाले लोगों ने और देवाना ढाणी के आसपास जितनी भी ढाणी वाले लोग हैं उन सभी ने मिलकर इस आश्रम का कायाकल्प करने का फैसला किया है। और क्या काम उन्होंने किया है, किस प्रकार से उन्होंने तारबंदी की है, किस प्रकार से अलग-अलग व्यवस्थाएं की है, वो सारा कार्यक्रम हम आपको दिखाएंगे। आइए इस पूरे आश्रम का और जो उन कार्यकर्ताओं ने मेहनत की उस पूरे का अवलोकन करते हैं। यदि हम आश्रम के दर्शनीय स्थलों की बात करें तो आपको यहाँ पर जो लालू राम जी खिलेरी है उनकी आपको यहाँ पर प्रतिमा भी नज़र आ जाएगी। उनके बारे में यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनसे जानने की कोशिश करते हैं। उनसे पहले ये जो चारों तरफ का आश्रम है वो दिखाते हैं किस प्रकार से यहाँ पर व्यवस्था की गई है। ये जो देवाना ताल है मलसीसर का, उसके चारों तरफ की जो मनोहरम व्यंगम दृश्य आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, बहुत खूबसूरत जगह है। और यदि सुबह शाम यहाँ पर आया जाए तो कोरोना तो क्या कई जो बीमारियाँ वो यहाँ पर दूर हो सकती है। और ये जो कदम उठाए हैं मलसीसर की युवा साथी है, उन्होंने जिस प्रकार से पहले गायों की सेवा करने का उन्होंने प्रण ले रखा था, उसके बाद जो हमारे परंपरागत जो दर्शनीय स्थल है, हमारी जिन संस्कृति को मानने वाले स्थान है, वो लगातार ये खुद यहाँ पर कोई रंग रोगन कर रहा है, कोई यहाँ पर तारबंदी कर रहा है, कोई यहाँ पर चुग्गा कर रहा है, उनके लिए व्यवस्था कर रहा है। और ये देखिए सामने हमारा जो राष्ट्रीय पक्षी मोर है वो भी बहुत शानदार नजर आएंगी। ये बड़ा मनोरम दृश्य है और शाम के समय हम इस कार्यक्रम को कवर करने के लिए पहुँचे और देखते हैं ये जो आपके नज़र आ रहा है ये चुगा घर है, बहुत शानदार तरीके से पट्टियाँ लगाकर इसको तारबंदी की गई है और देखते ही बनता है बहुत खूबसूरत जो नज़ारा है वो आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। और ये देखिए अपना काम वो बखूबी कर रहे हैं, कोई मंदिर के ऊपर का जो गुम्बज है उसके ऊपर रंग कर रहे हैं और कोई यदि नीचे देखते हैं तो ये कोई ऐसे नहीं है कि इनको यहाँ पर कोई मजदूरी मिल रही है या इनको कोई मेहनताना मिल रहा है। अपनी मेहनत के लिए, अपने विश्वास के लिए लोग हैं वो लगातार इस सेवा में लगे हुए हैं। और बहुत तेज़ गर्मी पड़ रही है, जून का महीना चल रहा है, जहाँ पर बाहर निकलते ही पसीना आता है, उसके बावजूद लगातार इस गर्मी के अंदर ये मेहनत कर रहे हैं। हर जो आश्रम होता है या दर्शनीय स्थल होता है, वहाँ पर हर देवी देवताओं की प्रतिमाएँ होती है, हर का छोटा मोटा मंदिर होता है। और ये जो मंदिर आपको नज़र आ रहा है ये बालाजी महाराज का मंदिर है और यहाँ पर प्रतिदिन सुबह शाम पूजा अर्चना की जाती है। किसी भी दर्शनीय स्थल होता है या पर्यटक स्थल होता है या धार्मिक स्थल होता है तो वहाँ पर पूजा अर्चना के लिए एक हवन कुंड बनाया जाता है। और यहाँ पर यह हवन कुंड है, जब भी कोई कार्यक्रम होता है तो उसमें हवन जरूर किया जाता है। अभी कोई कार्यक्रम नहीं हो रहा है इसलिए कोई यहाँ पर हवन नहीं किया गया है। और ये देखिए हर जगह जो आश्रम है, बाबा देवाना ताल है, बाबा BALJATI JI MAHARAJ का आश्रम है, उसमें जो नौजवान कार्यकर्ता है, चाहे वो मलसीसर से है, चाहे DHANI DEWANA के आसपास से कहीं से बिलोंग करते हैं, वो लगातार इस चिलचिलाती हुई धूप में, इस उमस भरे माहौल के अंदर वो लगातार यहाँ पर कहा जाए कि मैं सीधे शब्दों में कहूँगा जंगल में मंगल यहाँ पर ये करने में लगे हुए हैं। और बहुत दिव्य यहाँ पर जो रंग है वो यहाँ पर किया जा रहा है। क्योंकि यदि बात करते हैं तो यहाँ से लगभग पाँच छः महीने पहले यदि देखते हैं तो ये आश्रम की जो स्थिति थी वो कुछ और थी, और उसके बाद इन लोगों ने एक कदम उठाया, एक प्रण उठाया, वो पूरी तरीके से तब्दील करके रख दिया है। सबसे बड़ी जो कार्य किया है, सबसे शानदार जो कार्य किया है, यहाँ पर जो वो कंटीले तारों की जो बाड़ है, जिसको हम तारबंदी कहते हैं, वो इन लोगों ने पूरी तरीके से कर दी है। ये देखिए काफ़ी लंबी चौड़ी है, लगभग यदि बात करते हैं तो ये सौ मीटर के आसपास है, चारों तरफ से आपको दूर दूर तक नजर आएगी। यहाँ पर ये काफ़ी लंबा जो आश्रम है, प्रवेश द्वार तक है, वो इसको एक तरफ से चारों तरफ से इसको सिक्योर कर दिया गया है कि यहाँ पर कोई पशु, आवारा पशु है वो इसके अंदर नहीं घुस सकता। और उसके बाद यहाँ पर पेड़ बिल्कुल, जब अभी बरसात का मौसम होगा, जुलाई का अगस्त का महीना आएगा, तो यहाँ पर आसानी से पेड़ है वो लगाए जा सकते हैं। और भी आगे का पूरा कार्य हम लगातार आपको दिखाएंगे। ये देखिए जो देवाना ताल है, उसके जो आश्रम के बाहर की जगह है वो किस तरह से यहाँ पर पूरा लंबा चौड़ा ये ताल आपको नज़र आएगा, प्राकृतिक खूबसूरत छटा। और यहाँ पर सुबह शाम जो मोर होते हैं उनकी बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पर जो देवाना ढाणी के आसपास के जो लोग हैं, यहाँ पर छोटी छोटी ढाणियाँ हैं जो मलसीसर से हैं, कुछ कुछ कोलासर से हैं, कुछ लोडसर से हैं, कुछ भीमसर से हैं, इन ग्रामीणों के जो लोग हैं वो यहाँ पर पहुँचते हैं। और दो चार यहाँ पर बड़े कार्यक्रम भी हुए हैं, भागवत कथाएँ भी यहाँ पर हुई है। और जो परम श्रद्धेय यदि बात करते हैं तो बाबा BALJATI JI MAHARAJ है, उनके शिष्य हुए थे गुलाबजती जी महाराज, जो कि मलसीसर गांव के थे। और गुलाबजती जी महाराज के शिष्य है वर्तमान में महावीर जी महाराज, जो कि गाड़ोदा पीठाश्वर है। और गाड़ोदा का भी कार्यक्रम आप लोगों को हमने दिखाया था, और अगर आपने नहीं देखा है तो वो आई बटन पर भी हम डालेंगे वो कार्यक्रम। और उनके अलावा इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाकर देखिए, बहुत शानदार वो भी है। और अब ये पूरा जो देवाना ताल है वो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है, किस प्रकार से बाबा BALJATI JI MAHARAJ का जो आश्रम है वो नवयुवक मंडल मलसीसर के कार्यकर्ता है, पूरा गाँव लगा हुआ है, किस तरह से यहाँ पर व्यवस्थाएं हैं वो लोग कर। ये जो देवाना ताल है, देवाना ढाणी है, उसमें प्राचीन कुआं भी बना हुआ, हालांकि अभी ये काम नहीं आ रहा है, लेकिन काफ़ी सारे जो पूर्वज लोग थे वो इसको काम में लिया करते थे। और मेरा तो सुझाव है अगर हमारे पास प्राचीन जो धरोहर की चीज़ें पड़ी है उनको यदि हम फिर से संरक्षण दें, उनको यदि हम फिर से तैयार करें तो ये चीज़ संभव है। और ये देखिए कार्यकर्ताओं में जो जोश है, कार्यकर्ताओं में जो जुनून है वो बहुत ज़्यादा है। वो लगातार अपना कार्य है वो बखूबी यहाँ पर कर रहे हैं। हर जगह कोई कलर कर रहा है, कोई हर जगह तारबंदी कर रहा है, कोई रंग रोगन कर रहा है। एक नया लुक यहाँ पर पूरी तरीके से यदि कहा जाए तो इस पूरे आश्रम को दे दिया गया है और बहुत शानदार ये आश्रम है वो पूरी तरीके से बना हुआ है। और अब तो देखकर ऐसा लगता है कि यहाँ पर बड़ा सुकून मिलता है, बड़ा मनोरम जो दृश्य आप लोगों को हम लगातार शेयर कर रहे हैं। ये आपको जो टीम पूरी नज़र आ रही है यहाँ पर, वो कोई सेलिब्रिटी नहीं है, कोई विशेष परिवार से जुड़े हुए लोग नहीं है, बल्कि आम परिवार से जुड़े हुए लोग हैं जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले हैं, विशेष रूप से मलसीसर के, DHANI DEWANA के। और इनके चेहरे की जो मुस्कान है वो बता रही है कि कितना नेक कार्य ये कर रहे हैं। और हमने आपको पहले भी दिखाया था, संगम मित्र मंडल चलता है मलसीसर के 36 कौम के जो लोग हैं, पूरे गांव का सहयोग है वो लगातार मिलता है। और इन्होंने गर्मी के दौरान गौमाताओं की सेवा भी बहुत शानदार तरीके से की थी। और अब इन्होंने ये फैसला किया है कि इस पूरा जो आश्रम है उसका कायाकल्प करेंगे। और ये कोई मजदूरी नहीं मिलती इनको, कोई मेहनताना नहीं मिलता है, अपने खुद के पर्सनल जो काम है उनको छोड़कर ये यहाँ पर सेवा में लगे हुए हैं। तो इनसे बढ़िया कोई कार्य नहीं हो सकता। और कहते हैं कि जिस ओर जवानी जाती है उस ओर पूरी रवानी जाती है, जिस ओर जवानी जाती है उस तरफ पूरा जमाना जाता है। यहाँ के जो लोग हैं उनसे भी हम बातचीत करेंगे कि किस प्रकार से उन्होंने ये कार्य किया है, किस प्रकार से उन्होंने बजट की व्यवस्था की, किस प्रकार से उनके मन में आया कि हमें ये कार्य करना चाहिए। आइए इन लोगों से हम बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। लगातार यहाँ के लोगों से बातचीत करने की कोशिश करेंगे। यहाँ के जो नवयुवक मंडल के कार्यकर्ता हैं मलसीसर के, सर सबसे पहले आप अपने परिचय के साथ शुरुआत कीजिए और कैसे आपके मन में आया कि हमें ये कार्य करना है।
नाम भंवरलाल जित्रवाल। वैसे तो हमने सबसे पहले सभी संगम मित्र मंडल है जो हमारे गांव का, जो हमारे <clears throat> उन्होंने सबने एकजुट होकर एक फैसला किया। सबसे पहले वो वीर हनुमान बालाजी बगीचे मलसीसर में, वहाँ पे इन सब लोगों ने मिलकर, आज तो कम आदमी है, बाकी नहीं 30-40 आदमी के बीच में रहते हैं। वहाँ पे सब जगह अच्छी तरह पूरी व्यवस्था की, मरम्मत वगैरह कार्य किया और किया, साफ सफाई का किया। उसके बाद में सबके मन में एक विचार आया कि अपना एक आश्रम BABA BALJATI JI MAHARAJ का वो है, वहाँ पर भी अपन कुछ नया करते हैं। और जो बाहर की वो जो चार दीवारी है, तो सब ने यही सोचा कि भाई बजट तो अभी है नहीं, बाकी चार दीवारी अपन तारबंदी के हिसाब से करते हैं। तो ये सब लोगों ने संगम मित्र मंडल ने फैसला लेके हमने ये एक योजना बनाई और ये योजना हमारी सफल भी हुई।
आप एक बात बताएं, काफ़ी सारा यहाँ पर बजट लगा है, जैसे बात करते हैं तो इस तारबंदी में भी काफ़ी सारा खर्चा हुआ है, उसकी व्यवस्था कैसे की आपने?
देखो, उसकी व्यवस्था BABA BALJATI JI MAHARAJ के आशीर्वाद से हुई। हमारा पहली केवल एक ही लक्ष्य था सबसे पहले कि अपन बाहर की चार दीवारी बनाते हैं तारबंदी करके, लेकिन फिर सब संगम मित्र मंडल के सारे युवा व हमारे जो भी बड़े बुजुर्ग साथ में हैं, उन सब के सहयोग से हमने मिलकर ये एकजुट सबका बजट किया और उस बजट के हिसाब से हमने कार्य शुरू किया धीरे धीरे करके कि भाई एक एक काम करके करते हैं। तो अब हम लगातार 10 दिन से सेवा दे रहे हैं। 1 जून से मानो आपकी हमने काम चालू किया था, जो आज 13 जून हो चुकी है।
आसपास के ग्रामीण क्षेत्र की यहाँ पर ढाणियाँ भी है, उन लोगों का सहयोग कैसा है?
नहीं, उनका भी सहयोग है, ढाणियों का भी, लेकिन सबसे ज़्यादा देखो एक बात करें तो अगर विशेष तौर से एक संगम मित्र मंडल है उन्हीं का है।
इन सब में तीस चालीस लोग रोज़ आते हैं और आज तो दो दिन से तो सुबह से शाम तक यहीं रहते हैं। दोपहर का खाना आता है और सब यहीं पर लग जाते हैं, दो घंटा एक घंटा रेस्ट करके। और सारे लोगों ने बहुत अच्छा सहयोग किया। को ये है राजकुमार जी थान मारवाड़ी भाषा में सीधो सीधो बताऊं और सौ ज़्यादा माँ का चैनल है जका गांव का लोग सब और आजकल सब एंड्रॉयड फ़ोन रखे। तो अब की बार माँ को ज़्यादा से ज़्यादा प्लान हो है कि वीर हनुमान बगीची, तेजाना मंदिर जो भी है देव स्थल है, अनसन ज़्यादा से ज़्यादा हरियाली लगा और कम से कम तीनों जगह दो सौ ढाई सौ पेड़ हम लगाने का विचार करें। सभी भाइयों का मन में एक ही ख्याल है। तो अब आपको एक मैं फिर से बता देता हूँ, एक अपना ये वादा है कि आने वाले एक साल बाद में आप देखना कि इस जगह आज जो दरख्त आपको दस दिख रहे हैं वो पचास लगेंगे। ये मैं आपसे एक वादा करता हूँ। आपने बताया कि एक एक पेड़ करके एक एक आदमी लगाए, तो इस पर मैं बताता हूँ यहाँ पर पचास आदमी है तो पचास पेड़ कम से कम आपको ज़रूर मिलेंगे।
देखो, पेड़ लगाना मुश्किल नहीं होता है, कोई भी व्यक्ति लगा देता है, उसको आसान काम होता है, लेकिन उसको खड़ा करना वो जिम्मेदारी आप लोगों की होगी, क्योंकि आप जिस पेड़ को लगाते हैं वो उस पेड़ को गोद लेगा। अगर वो खुद मेंटेन नहीं कर सकता है तो अपने किसी साथी को बैठ जाएगा, उसको आप कैसे पालन व्यवस्था करोगे?
वो हमने सब ने निर्णय लिया है कि सब एक एक करके जितने भी अपन सदस्य हैं मानव सेवा संस्थान संगम मित्र मंडल के, सब एक पेड़ लगे, जिसकी इच्छा वो दो लगे, ऐसे पेड़ करके हम सब लगाएंगे। और पानी की व्यवस्था वो एक दो दिन में हम वो करने जा रहे हैं, क्योंकि ये जो नहर का पानी है वो भी आना चालू हो गया है। और ये जो हमने पानी के लिए जो ये हौद बनाया है उसमें एक मोटर डालेंगे और उस मोटर के हिसाब से सब पौधों में बराबर पानी दिया जाएगा। और हो सकता है मैं सभी से भाइयों से बार बार एक ही कहता हूँ, मैं बोलता हूँ अपन दस पेड़ की जगह एक पेड़ लगाए, लेकिन वो सफल होना चाहिए। और यही हमारी जिम्मेदारी, पेड़ लगाना कोई बड़ी बात नहीं है, एक पेड़ और एक मनुष्य बराबर है। और ये सब आपने अभी कोरोना में देखा है कि ऑक्सीजन की कमी क्या है, तो ये रिजल्ट आपको बताने की कोई ज़रूरत नहीं, सबके सामने, पूरी दुनिया के सामने।
आपने सागे आसपास का काफ़ी सारा लोग जुड़े है और भी क्रम में डाल जी है, आपको टेंट रखा करें, भी के अलावा समय समय पर छोटी मोटी भजन संध्या भी कर लिया करें, मौको मिला भी के अनुसार बहुत अच्छा भजन कलाकार भी है। डाल जी की प्रकार व्यवस्था लाग रही है थान कतो आनंद आ रहे है अठे की जे प्रकार नौजवान मलसीसर का लाग रहा है बिन देखकर।
बहुत ही आनंद आ रहा है, बहुत ही अच्छो काम हो रहा है, बहुत ही बढ़िया है।
देखो, एक तो मतलब है आज वो एक महीना पहले आश्रम की व्यवस्था ही और एक अब हुई है, बिन देख करते कहीं कहना चाहो।
बहुत ही अच्छी व्यवस्था यहाँ के लिए होती रहे तो बहुत ही बढ़िया काम है। अति व्यवस्था पहली बार हुई है, देखो जाली बांध दी, चार दीवारी कर दी, बहुत ही अच्छा काम है।
आसपास में लगभग कतीक डाणिया का लोग घट रहे हुए जगह प्रतिदिन आने दर्शन करवाना हुआ या प्रतिदिन सहयोग करवाना हुआ।
हाँ देखो बीस डाणी का लोग है, आता जाता रहे, कहीं सुबह जावे कहीं शाम।
अटे कोई बड़ा प्रोग्राम भी हुआ ही पहले?
बड़ा प्रोग्राम है, जैसे भागवत होगी दो बार, या चंद्र प्रकाश जी, हाँ भाई बहुत अच्छी भागवत करी, पहली भी दो चार भागवत होगी। और धार्मिक कार्य जहाँ जागरण सत्संग है वह होता ही रहे।
यहाँ देख लागे को नहीं थान का बाहर बैठे अब जंगल को नहीं बल्कि पूरी तरीके से गांव को माहौल बन में ले, क्योंकि काफ़ी संख्या में नौजवान साथी हट रहे हुए।
गांव को सोई माहौल हो रहा है अब तो।
बहुत बढ़िया माहौल है, आठ दस दिन काम कर रहा है, बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है, बहुत आनंद की बात है।
बिल्कुल डाल जी ने साफ कहा है कि यहाँ पर ऐसे लगता नहीं है कि यहाँ पर वैसे भी धार्मिक स्थल होते हैं तो वहाँ पर जाने के बाद बड़ा सुकून मिलता है। बहुत बहुत धन्यवाद है हमारे साथ जुड़े के लिए।
धन्यवाद।
आपने सागे बुजुर्ग आदमी है, क्योंकि यहाँ की चीज़ों को नॉलेज बुजुर्ग आदमी ज़्यादा हुआ, नौजवान साथ हम ताकत हुए, हौसलो हुए, जुनून हुए, वह काम कर सके। लेकिन अठा को इतिहास का ही अभी के बारे में जानने की कोशिश अब अर्जुन जी करा। भैया बता दें वो आश्रम है जो मलसीसर, बिके अलावा भीमसर, बिके अलावा कोलासर, बिके अलावा लोडसर, आ चार गाँवों के बीच में मिडल पॉइंट है। यदि बात करा एक तरफ कोलासर है, दूसरी तरफ है उत्तर साइड में मलसीसर है, और यदि भीमसर है वो भी यदि बात करा तो एक तरफ भीमसर है और एक तरफ लोडसर है। अर्जुन जी, किया ये आश्रम की स्थापना हुई और की प्रकार हूँ इन
महाराज बालजती बाबू बाकी पुण्य प्रताप हूँ स्थापना भी है
कतेक साल हो गया लगभग?
ग्यारह चालीस पचास साल के लगभग होने लगी।
महाराज हटाया करता है?
अब महाराज तो पहले तो गाँव आया करता, पछे और डाल जी राम को बाबो बंदर साहब और इन जगह उठ पानी बतायो बाबा ने। देखे दिन आ बढ़ जाते आपको काम चालू करियो उठे कोई करनो। इन टाइम में वो कोई बना रहे इनके मन मीठो पानी निकलो और बाबा के पीछे आ स्थापना कर आपके धूप ध्यान करे।
थे अठाऊं
हाँ आज तक ये सेवा बाड़ी होता है और दिन प्रति दिन प्रति बढ़ता रही है बाबा का साहब। मैं
थान थाने थाने आश्रम के बारे में लगभग कतेक साल जुड़े डन हो गया?
मानो तो मैं समझना अधिक दिन जुड़े रहे अठ जी हाँ दिखे दिन बाबा को पुण्य प्रताप भी दिनों में जुड़े रहा, थोड़ा बड़ा मारे सेहत सारू जुड़ता रिया करता रिया।
पहली पोत अठा जी मान लो आश्रम की स्थापना करी तो पहली पोत अठा पुजारा कौन
पल पोत शेराराम जी बढ़ जाती,
और भी के बाद में
भी के बाद में तो बढ़ जाती मानो। और फिर कणे साधु संत कोई आता रिया, कणे कोई आता रिया। एक लालू राम जी को स्थान अठे और बनायो।
बिल्कुल।
हाँ
तो भाई लालू राम जी बे बे भी अठे पूजा कराया करता है?
पूजा साधु हाथ बतो जाटा पूजा पाजा करता और स्थान बंको है लालू राम जी को है वो मंदिर।
और थे जी मान लो अठे एक बात करा तो जगह आसपास में लोग रहे बे प्रतिदिन लगभग हटाता हुआ दर्शन करवाने।
हाँ हर आदमी आतो ही रहे अठे, कम कम चालीस ढाणी अठे।
अब जको अब जको छोरा काम करे, मतलब नौजवान पीढ़ी लागर काम करे, थाकाली भाषा में भी नौजवान क्या वाने वो किसोक लाग रहे थन?
बढ़िया तकड़ो करियो काम जरा टाबरा बेजा जोर को काम करियो। देखो आज देखो ते यहाँ रूपक बना दियो, बढ़िया तकड़ो काम करियो है।
काफी सारा लोग हैं इस कार्यक्रम का माध्यम थाने सुनसी बांधे थाकी तरफ कहीं कहना चाहो?
धन्यवाद धन्यवाद बाने। और भी क्यों कोई को सेहत हुए तो करो।
धमाका समझना बगीचे में भी है।
हाँ माँ के देखने जिसो काम अभी तो यार और माँ के हौसलो वही है कि भाई और बढ़तो रहे। बढ़िया बढ़िया बढ़िया। वो पहली बार काम ही है तकड़ो है टाबरा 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 करिया सर।
बिल्कुल अर्जुन राम जी है, बस सारी बात हटा बता दी कि के प्रकार ये आश्रम की स्थापना हुई, की प्रकार और पहले कुओ बनाया गयो, बिम पानी निकलो, क्योंकि अपने चूरू जिले में पानी की हमेशा दिक्कत रही है, लोग बहुत सारा समस्या में पानी की खातिर गिरेड़ा रही है। और वो मैं फिर थान अब था कि स्क्रीन के ऊपर पीछे दिखो भी लो वो कुओ है जो अगर को जीर्णोद्धार हो जाए और इन फिर तैयार कर लियो जाओ तो पानी की दिक्कत अब मिट्स का भी यहाँ कुंड को निर्माण करेड़ो है। बहुत बहुत धन्यवाद साहब, राम राम। हमारे साथ हैं आशू राम जी जुड़े हुए हैं, जिन्होंने गायों के लिए मलसीसर में बहुत अच्छी व्यवस्थाएं लगातार की थी, वो भी कार्यक्रम हमने आपको दिखाया था और वो आप देखना चाहते हैं तो फिर से मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आशुराम जी, कैसा लग रहा है यहाँ पर, किस प्रकार से आपके मन में आई कि हमें काम करना चाहिए?
बहुत बढ़िया लग रहा है। हमें लग रहा है कि मतलब मंदिर की जो व्यवस्था है वो थोड़ी सुधारी जाए, सफ़ेदी करके और ये जाल वाल लगवा के थोड़ा बढ़िया करे जाए।
अब आपको सुकून, एक तो आप आज से जैसे बता रहे थे कि एक तारीख के आसपास काम शुरू किया, उस समय और वर्तमान की स्थिति में क्या फ़र्क नजर आ रहा है?
अब बहुत बढ़िया लग रहा है। इससे पहले भी हम गांव में जो वीर हनुमान बाबा की बगीची है उसके अंदर भी लगभग 20-25 दिन से मैं और मेरे कई साथी सब भाई वगैरह उसको सुधार के एकदम बढ़िया किया, भाइयों ने मिलके इसका।
लगभग कितने आपके जो मंडल है, गांव के कार्यकर्ता, वो आपके साथ जुड़े हुए हैं?
हर कोई, हर कोई, सारे दोस्त है, सब है, बड़े बुजुर्ग, सबका आशीर्वाद है।
एक बात बताएं, आपकी बजट की कैसे मैनेजमेंट करते हैं आप, जिस किस प्रकार से, क्योंकि ये बहुत खर्चीला कार्यक्रम होता है, लोगों का सहयोग, नवयुवक मंडल का, पूरे गांव का सहयोग मिलता है इस काम में?
हाँ बिल्कुल मिलता है, सब, सब मिलके अगर मान लो बजट की व्यवस्था करवाते हैं उसके अनुसार फिर काम होता है।
अ, सभी बराबर देते हैं या अपनी इच्छा से कोई ज़्यादा कम जितनी?
नहीं, अपनी इच्छा से कम ज़्यादा भी देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, कोई अपनी श्रद्धा के अनुसार जैसे मर्जी देते हो।
बिल्कुल इन्होंने कहा है कि किसी पर कोई हम दबाव नहीं डालते, अपनी श्रद्धा के अनुसार जो व्यवस्था करता है उसी के अनुसार अपनी सेल्फ डिजायर के अनुसार करता है। और मैं तो कहता हूं कि धार्मिक कार्य है, गौ माता के लिए है, बस्ती माता के लिए है, किसी असहाय मानवता के लिए है, यदि आप एक कदम उनकी तरफ बढ़ाते हैं तो भगवान आपकी तरफ हजारों कदम बढ़ा देता है। बहुत नेक कार्य आप कर रहे हैं आप।
देखो लॉकडाउन के अंदर ऐसे गरीब फ्री बैठे रहने से अच्छा है कि कुछ अपने हाथ से जो हो वो करें।
बिल्कुल इन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही है कि लॉकडाउन कम से कम ये तो सिखा रहा है कि हम बिल्कुल फ्री में बैठे बैठे हमारा टाइम नहीं कट रहा था, तो ये, ऐसे नेक कार्य तो कर दे। बहुत अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद साहब आपको।
धन्यवाद आपका भी।
हमारे साथ हैं मलसीसर से जितेंद्र जी जुड़े हुए हैं, लगभग हर कार्य में वो अच्छा कार्य होता है उसमें आगे ही रहते हैं, लगभग उनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं किस प्रकार से युवाओं का साथ मिल रहा है और कैसे कार्य शुरू किया आपने।
धन्यवाद राजकुमार जी। युवाओं का साथ बहुत बढ़िया मिल रहा है और लॉकडाउन में हम सब घर पे बैठे रहते हैं, इसलिए सब ने मिलकर एक बार निर्णय लिया कि गांव में जो भी कार्य हम कर सकते हैं वो करें। और जो युवा लगभग 40-50 युवा हमारे साथ है, जिस जगह काम करने जाते हैं सब मन से काम करते हैं।
बिल्कुल मन से काम करते हैं। एक तो आप जब शुरुआत की थी उस समय और वर्तमान की स्थिति में पूरी तरीके से इस आश्रम का कायाकल्प कर दिया आपने।
बिल्कुल।
एक बात बताएं, अभी ये जो आपने मुहिम चला रखी है, जैसे पहले गायों के लिए कार्य किया, उसके बाद बाबा जो भीड़ हनुमान जी महाराज का मंदिर है उसका आपने उद्धार, जीर्णोद्धार किया, उसके बाद आपके मन में कैसे आया, क्योंकि ये गांव से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर है, आपके मन में किसी ने सुझाव दिया या खुद ने सोचा कि हमें वहाँ चलना चाहिए, क्योंकि हमारी ये प्राचीन धरोहर है, ऐसी चीज़ें हमें इतिहास को जुड़ने का मौका देती है।
देखो, ये हमारे मन में काफ़ी पहले से विचार था। देख रहे थे कि जो बड़े बुजुर्ग है या गांव वाले हैं कोई इसके बारे में सोचता है या करता है। हमने काफ़ी समय तक देखा, किसी ने इसकी सुध नहीं ली। तो एक दिन शाम को हम पाँच दस युवा यहाँ आए और यहाँ की स्थिति देखी और स्थिति देख के हमने निर्णय लिया कि चाहे कुछ भी हो, यहाँ का कार्य हम एक बार ज़रूर करेंगे।
आगे कोई प्लान है आपका इसी प्रकार का दूसरा, या अभी इसको पूरा करने में लगे हुए हैं?
देखो, जैसे जैसे बजट की व्यवस्था होती जाएगी वैसे वैसे कार्य वो आगे बढ़ता जाएगा। अभी तो जैसे बरसात का समय आ गया, मानसून भी आएगा, सब खेती बाड़ी करेंगे, लेकिन हमारा विचार है कि हमें लगभग दीपावली के बाद या छुट्टियां जो होगी उसमें इसका और भी कार्य करेंगे।
बिल्कुल, इन्होंने अपने सारे विचार वो शेयर किए हैं और बहुत शानदार इन्होंने बातें बताई। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उज्जवल भविष्य की हम कामना करते हैं कि आपको भगवान बाबा वाले वो इसी प्रकार ताकत देते रहे।
धन्यवाद सर।
तो ये था मलसीसर के देवाना ताल है, वहाँ से दिखाया गया कार्यक्रम। और काफ़ी सारे जो युवा हैं मलसीसर के, जिनको अपने मानव सेवा संस्थान के नाम से उन्होंने कार्य करते हैं, उनके अलावा संगम मित्र मंडल के नाम से भी ये कार्य करते हैं। और सीधी भाषा में कहा जाए तो हमारे जो प्राचीन स्थल है उसको जीर्णोद्धार करने का ये लगातार कार्य कर रहे हैं। आपको कार्यक्रम कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और आप भी इस प्रकार के कार्यक्रमों में इच्छा रखते हैं और आप भी ऐसा कार्य कर रहे हैं तो मेरे नंबर है वो लगातार फ्लैश करता रहूँ, आप मेरे से संपर्क कीजिए। दुनिया देश विदेश तक पहुँचाने का कार्य मेरा होगा। आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब है तो लाइक और शेयर जरूर करें। आप लोगों का सहयोगी मेरी ताकत है। कैसा लगा कार्यक्रम जरूर बताना। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय BABA BALJATI JI MAHARAJ। सभी को कोरोना से मुक्त रहें और आने वाले समय में अच्छी बरसात हो तो उसमें अपने जीवन में एक पेड़ जरूर लगाएं और उसके बाद उस पेड़ की सुरक्षा आप करें, उसको गोद लें, एक छोटे बच्चे की तरह पाल कर उसको बड़ा करें। यही हमारा दायित्व बनता है। धन्यवाद।